अगर आप एक जर्मन शेफर्ड पपी को लेने की सोच रहे हैं या फिर आपके पास एक जर्मन शेफर्ड है तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो में हम जानेंगे ऐसी पांच चीज़ों के बारे में जिनको अवॉइड करना आपके जर्मन शेफर्ड के हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा डेंजरस हो सकता है। तो टाइम को ना वेस्ट करते हुए चलिए वीडियो जल्दी से स्टार्ट करते हैं।
सुरभि और welcome to dogs parenting.
Number one पे आता है जर्मन शेफर्ड को ठीक से खाना ना देना, यानी कि ओवर फीडिंग या अंडर फीडिंग करना। जर्मन शेफर्ड को उसके एज और वेट के हिसाब से खाना देना चाहिए, जो कि आप अपने वेट से पूछ सकते हैं, क्योंकि ओवर फीडिंग के कई सारे नुकसान होते हैं, जैसे कि डायबिटीज़ होना, ओबेसिटी होना, यहाँ तक हिप और जॉइंट्स के अंदर भी प्रॉब्लम आना ओबेसिटी की वजह से। कि ज़्यादा वजन होने के कारण इनके हिप और जॉइंट्स पे ज़्यादा लोड पड़ता है, जिसकी वजह से इनके हिप और जॉइंट्स वीक हो जाते हैं। और अंडर वेट होने की वजह से इनके अंदर एनीमिया, वीक जॉइंट और लो इम्यूनिटी जैसी प्रॉब्लम देखी गई हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा डेंजरस हो सकती हैं छोटे बच्चों के अंदर, क्योंकि पपीज़ की इम्यूनिटी पहली कम होती है। इसी के साथ अगर उनका हीमोग्लोबिन भी लो रहेगा तो उनको बहुत सारी बीमारियां जल्दी से हो सकती हैं। इसलिए हमेशा अपने जर्मन शेफर्ड को ना ही ओवर फीड करें और ना ही अंडर फीड करें। उसके एज और वेट के हिसाब से उसको प्रॉपर न्यूट्रिशियस डाइट दें। सेकेंड नंबर पे आता है सोशलाइजेशन ना कराना। जर्मन शेफर्ड एक गार्ड डॉग होते हैं, जिसका मतलब ये है कि ये काफ़ी अच्छे प्रोटेक्टिव डॉग होते हैं, लेकिन कई बार इनका प्रोटेक्टिवनेस थोड़ी ओवर भी हो सकती है, जो कि एग्रेशन और एंगर में भी डेवलप हो जाती है। ये किसी के भी साथ जल्दी घुलते मिलते नहीं हैं, जल्दी फ्रेंड्स नहीं बनाते, और अगर ऐसे में आप इनको सोशलाइज नहीं करेंगे तो ये हर किसी पे शक करेंगे और उसी की वजह से कई बार ये बाइट वगैरह भी कर सकते हैं। इसलिए सही एज में, यानी कि जब ये पपी हो, जब इनके वैक्सीनेशन कंप्लीट हो जाए, उसके बाद से ही इनकी प्रॉपर सोशलाइजेशन स्टार्ट कर देनी चाहिए।
इसी के साथ सोशलाइजेशन कराना आपके पपी के अंदर एक कॉन्फिडेंस भी बिल्ड करता है और नए फ्रेंड्स भी बनाता है, जिससे कभी भी आपका डॉग जो है लोनली या फिर डिप्रेस फील नहीं करता। थर्ड नंबर पे आता है प्रॉपर और रेगुलर ग्रूमिंग करना। ग्रूमिंग करना किसी भी डॉग के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। एक तो वो उसको मेंटल पीस देता है, क्योंकि कई बार जो होते हैं बाल जो होते हैं टूट के उनके कोट में ही रह जाते हैं, जिसकी वजह से उनको एलर्जी वगैरह हो जाती है या ईचिंग होती रहती है। तो ग्रूमिंग करने से जो डेड हेयर होते हैं वो अलग हो जाते हैं, जिससे आपका पेट जो है काफ़ी हैप्पी फील करता है। इसी के साथ कई बार जो बालों के अंदर टिक्स या फ्लिक्स आ जाती हैं बाहर घूमने से या कहीं और से, अगर आप उसको रेगुलर क्लीन नहीं करेंगे, चेक नहीं करेंगे, तो आपके डॉग को टिक्स फीवर भी हो सकता है, जो कि पपीज के अंदर लाइफ थ्रेटनिंग भी हो जाता है कई बार। के साथ ग्रूमिंग के अंदर सिर्फ हेयर क्लीन करना या फिर स्किन चेक करना नहीं आता, साथ आईज क्लीन करना, ईयर्स क्लीन करना और डेंटल केयर भी आता है। डेंटल केयर किसी भी डॉग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि क्या है कि सारे जो कीटाणु हैं मुंह से ही अंदर जाते हैं। डॉग के टीथ ही क्लीन नहीं रहेंगे, उसमें बैक्टीरिया डेवलप होता रहेगा तो वही बैक्टीरिया अंदर जाएगा, लंग्स इन्फेक्शन, किडनी इन्फेक्शन या स्टमक इन्फेक्शन भी क्रिएट कर सकता है, जो कि अगेन काफ़ी डेंजरस हो सकता है, स्पेशली लो इम्यूनिटी वाले पपीज के अंदर। साथ ईयर इन्फेक्शन भी डेवलप हो सकता है, उसमें भी बैक्टीरिया आ सकता है, स्पेशली जब ह्यूमिडिटी वगैरह होती है। रेगुलर ईयर्स क्लीन करते रहें, आईज क्लीन करते रहें और जब आप ये सब क्लीन करते रहेंगे तो आपको थोड़ा पता भी चलता रहता है कि अगर आपके डॉग को थोड़ा बहुत भी स्किन इन्फेक्शन है या फिर कोई रिएक्ट है, मान लीजिए किसी डेफिशिएंसी की वजह से उसकी आईज जो है थोड़ी सी उसमें स्वेलिंग आ रही है या रेडनेस आ रही है, तो आप जल्दी नोटिस कर सकते हैं और अपने वेट को बता सकते हैं, जो कि आप हेल्थ के लिए ऑफकोर्स काफ़ी बेनिफिशियल है। इसके साथ जर्मन शेफर्ड का डबल लेयर कोट होता है और अगर आप इनको रेगुलर ग्रूमिंग करते रहेंगे तो आपको कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी शेडिंग सीजन में भी, जो कि साल में दो बार होता है जिसमें इनके हेयर फॉल होता है। लेकिन अगर आप रेगुलर ग्रूमिंग करते रहते हैं, यानी हफ्ते में तीन से चार बार इनकी रेगुलर ब्रशिंग करते रहते हैं, नेल्स वगैरह ट्रिम करते रहते हैं, आपको शेडिंग सीजन में भी ज़्यादा कुछ पता नहीं चलेगा। लेकिन अगर आप ग्रूमिंग नहीं करेंगे तो शेडिंग सीजन में हर जगह बाल वाल हो जाएंगे और बहुत ज़्यादा ईचिंग वगैरह भी हो सकती है आपके डॉग को, इसलिए रेगुलर ग्रूमिंग जरूर करें अपने जर्मन शेफर्ड की। फोर्थ नंबर पे आता है इनके जॉइंट्स का ध्यान रखें। सारी बड़ी ब्रीडों की तरह ही जर्मन शेफर्ड के अंदर भी हिप और एल्बो डिप्लेशिया की प्रॉब्लम देखी गई है। अब कई बार तो ये प्रॉब्लम जनरेटिक होती है, लेकिन कई बार हमारी ही कुछ गलतियों की वजह से ये प्रॉब्लम बच्चों में डेवलप हो जाती है, जिसके लिए आपको क्या करना है कि अगर आपका पपी तीन महीने से छोटा है तो ध्यान रखें कि उसको बहुत ज्यादा स्ट्रेनिंग एक्सरसाइज ना कराएं, जैसे जंपिंग कराना या स्टेयर्स चढ़ाना। अगर आपका पपी तीन महीने से छोटा है तो अभी उसके जॉइंट्स डेवलप हो रहे हैं, इसकी वजह से क्या होगा कि अगर आप अभी से उसको हैवी स्ट्रेनिंग वर्क कराएंगे तो उसके जॉइंट डिसलोकेट हो सकते हैं, जिसकी वजह से उनमें हिप या एल्बो डिप्लेशिया की प्रॉब्लम डेवलप हो सकती है। अगर आपका पपी तीन महीने से छोटा है तो उसको रेगुलर वैक्सीनेशन कराएं, प्रॉपर न्यूट्रिशियस खाना दें और बहुत ही ज़्यादा ओवर एक्सरसाइज ना कराएं। फिफ्थ नंबर पे आता है रेगुलर एक्सरसाइज कराना और रेगुलर वेट चेकअप कराते रहना। रेगुलर एक्सरसाइज जर्मन शेफर्ड के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये वर्किंग डॉग ब्रीड है, इसलिए इनको भागना दौड़ना बहुत ज़्यादा पसंद होता है। और अगर ये घर में चुपचाप रहेंगे, इनको ज़्यादा भागने कूदने को नहीं मिलेगा, तो इनके अंदर एग्रेशन, इरिटेशन और डिप्रेशन डेवलप हो सकता है। इसी के साथ इनको कई सारी हेल्थ प्रॉब्लम भी डेवलप हो सकती हैं, जैसे डायबिटीज़, जॉइंट प्रॉब्लम और ओबेसिटी, सिर्फ घर पे रहने की वजह से और प्रॉपर एक्सरसाइज ना होने की वजह से। इसलिए इन्हें दो से तीन बार वॉक पे ज़रूर ले जाएं और कम से कम इनके साथ आधा एक घंटा पर्सनली ज़रूर खेलें। इसी के साथ रेगुलर वेट चेकअप कराना, वैक्सीनेशन टाइम पे कराना और डिवॉर्मिंग टाइम पे देना भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। रेगुलर वेट चेकअप जो होता है इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, जैसे कि मैंने पहले वाले पार्ट में बताया था कि कई बार इनको कुछ प्रॉब्लम जनरेटिक भी होती हैं, जैसे हिप एंड एल्बो डिप्लेशिया। अगर आप रेगुलर वैक्सीनेशन कराते टाइम रेगुलर वेट चेकअप भी कराएंगे तो आपके वेट इस चीज़ को अर्ली डिटेक्ट कर लेंगे और इसका मेंटेन कैसे करते हैं वो आपको शुरू से ही बता देंगे, जिससे बड़े होके आपको ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसके साथ रेगुलर वेट चेकअप के टाइम पे आपके वेट आपको ये भी बता सकते हैं कि आपके डॉग के एज के हिसाब से कौन सा फूड जो है वो आपके डॉग के लिए सही है, और क्या आपका डॉग का वेट इस समय उसके एज के हिसाब से ज़्यादा है या कम है या फिर सही है, जिससे अगेन उसमें कई सारी हेल्थ प्रॉब्लम होने का खतरा कम हो जाएगा। इसी के साथ रेगुलर वैक्सीनेशन कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, कई सारी बीमारियां हैं उनको प्रिवेंट करता है। रेगुलर डिवॉर्मिंग कराना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर पेट में वॉर्म्स हो जाते हैं तो कई बार ये ऑर्गन्स भी खा जाते हैं, कई बार ये एनीमिया वगैरह भी कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा लेट हमें पता चलता है, इसलिए रेगुलर डिवॉर्मिंग भी करानी चाहिए और हमेशा वैक्सीनेशन और डिवॉर्मिंग वेट के पास से ही करानी चाहिए, क्योंकि वैक्सीनेशन और डिवॉर्मिंग जो होती हैं वो किसी भी डॉग के एज और वेट के हिसाब से दी जाती हैं, जो कि आपके डॉक्टर जो है वो ही उसको मेजर करके सही दे सकते हैं। इसलिए घर पे बुला के कभी भी वैक्सीनेशन वगैरह ना कराएं। सो, कभी भी अपने वेट चेकअप को मिस ना करें, डिवॉर्मिंग और वैक्सीनेशन को मिस ना करें। तो यही पांच चीजें थी जिनका आपको हमेशा ध्यान रखना चाहिए। प्रॉपर फूड देना, सोशलाइजेशन टाइम पे कराना, ग्रूमिंग रेगुलर करना, जॉइंट्स का ध्यान रखना जब आपका जर्मन शेफर्ड पपी हो, वैक्सीनेशन टाइम पे कराना, डिवॉर्मिंग टाइम पे देना, यानी कि वेट चेकअप मिस ना करना।
ये थी हमारी आज की वीडियो। होप कि आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। और अगर आपको कोई चीज समझ ना आई हो या फिर आपको कोई सजेशन देना हो तो कमेंट सेक्शन में जाके नीचे कमेंट कर देना। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। अभी के लिए बाय बाय।